क्षत्रिय समाज में उबाल सपाप्रवक्ता का फूर्का पुतला सपाप्रवक्ता सुनीर साजन द्वारा क्षत्रिय समाज के खिलाफ की गई अभध्र टिपपणी ने समाज के लोग में हलचल मचा दी है इसी अभध्र टिपणी के विरोध में क्षत्रिय समाज के लोग में रविवार को कासगंज में जुलूस निकाल कर सुनीर साजन का पुतला धनकर कड़ा आक्रोश व्यक्त किया साथ ही सदर कोत्वाल को थरीर देकर मामले में कारवाई किये जाने की गुहार लगाई यह विरोध पुतला धन जुलूस कासगंच शहर के प्रभुपार्ट स्थितडाई शशिल्ता चैहान के आवाज से निकला गया बार में यह जुलूस नद्रई गेट होता हुआ प्रभुपार्ट में प्रभुपार्ट में प्रुचाजह क्षत्रिय समाज के लोग ने धारा 144 में बिना जिला प्रशासन की अनुम्ती के पुतला धन किया इसको लेकर सदर कोथवाल समेत भारी मात्रा में पुलिस बल तैनात रहापडी पुलिस की सुरक्षा वय अवस्था के बीच खत्रिय समाज के लोग ने सपाप्रवत्ता सुनील साजन द्वारा समाज के खिलाफ अभ़दर टिपणी करने के मामले में सदर कोथवाली को थ्र देकर कारवाई की मांग की इस मौके पर क्षत्रिय समाज के नेता वरूर्ण चयहान ने जांकारी देते हुए बताया गत दिनों सपा प्रवक्ता सुनीर साजन ने अपमान जनक टिपपणी करते हुए कहा था कि जो राजा क्षत्रिय होते थे वो अंग्रेजों और मुगलों क खासा आक्रोश है उन्होंने सुनीर साजन को चेतावनी देते हुए कहा कि या तो साजन क्षत्रिय समाज से माफी मांगे अन्यथा इसका खाम्याजा सपा को भुतान पड़ेगा यहां पुतला दहल करने का उद्धिस हमारा यह है कि हमारे छत्रिय समाज की सबसे बड़ी ल प्रवक्ता और MLCB हैं उन्हें इस प्रकार का ऊच्छा और राजबूत समाज के उपर इसे निंदनी ब्यान नहीं देना चाहिए था हम इसकी बिल्कु निंदा करते हैं और उनको इस प्रकार से उनको चेतावनी देते हैं कि अगर उन्होंने समाज से खुले हम अगर उन्ह करते हैं